आज हम बताने जा रहे हैं अवतल दर्पण के बारे में। जब अवतल दर्पण में वस्तु फोकस और वक्रता केंद्र के मध्य स्थित हो तो उसका प्रतिबिंब का प्राकृतिक किरण आरेख द्वारा समझाएँ। जैसे मान लो ये गोलीय दर्पण है, ये क्या है? गोलीय दर्पण। गोलीय दर्पण में जिसको बाहर से कलाई करते हैं, इसको बाहर से कलाई किए तो ये अवतल हुआ। ये कौन दर्पण हुआ? ये अवतल दर्पण। ये बाहर से कलाई किए तो ये अवतल दर्पण है। जब इसको अंदर से कलाई कर रहे हैं तो ये उत्तल दर्पण है। क्या है? उत्तल दर्पण। ठीक, तो इसका परावर्तक सतह क्या होता है? धंसा हुआ। इसका परावर्तक सतह क्या होता है? अवतल दर्पण का धंसा हुआ है, जबकि उत्तल दर्पण का परावर्तक सतह, उत्तल दर्पण का परावर्तक सतह क्या होता है? उभरा हुआ रहता है, उभरा हुआ। ठीक, इसी के बारे में हम बताने जा रहे हैं। सबसे पहले हम किरण आरेख खींच रहे हैं। ठीक, अवतल दर्पण का। मान चलो कि हमने एक अवतल दर्पण बना लिया। देखो यहाँ ध्यान से, ये क्या है? ये अवतल दर्पण। कारण है कि अवतल दर्पण में बाहर से कलाई करते हैं तो बाहर से कलाई करो। ये अवतल दर्पण, ये क्या है? अवतल दर्पण। ठीक, बाहर से हम कलाई कर दिए हैं, बाहर से कलाई, और इसका द्वारक का नाम हम क्या दे दिए? बी और बी डैश दे दिए, बी और बी डैश दे दिए। ठीक है, इसका परावर्तक सतह क्या है? धंसा हुआ है। इसके बीचों बीच हम मुख्य अक्ष या फोकस खींच, मुख्य अक्ष या प्रधान अक्ष खींच रहे हैं, मुख्य अक्ष या प्रधान अक्ष खींच रहे हैं। ठीक, तो इस रेखा को क्या कहते हैं? ये जो बीचों बीच रेखा गया इसको कहते हैं मुख्य अक्ष। ये क्या है? मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष या प्रधान अक्ष। ठीक, ये क्या है? प्रधान अक्ष। ठीक, ये अवतल दर्पण का जो है ये मुख्य अक्ष हुआ। ठीक, जहाँ से अवतल दर्पण में ये मुख्य अक्ष गुजरता है जिस बिंदु से, तो उस बिंदु का नाम ध्रुव होता है। ठीक, ध्रुव के आगे क्या है? फोकस है। ध्रुव के आगे फोकस, उसके आगे केंद्र, वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र। जो बोल रहा फोकस और वक्रता केंद्र के बीच स्थित हो वस्तु, वस्तु कहाँ हो? फोकस और वक्रता केंद्र के बीच स्थित है। ठीक, यहाँ रख दिया हमने वस्तु को, वस्तु का नाम दे दो ए और बी। ठीक, दे दिए। वस्तु का नाम क्या है? ए और बी। देखो हमने एक किरण, वो तो कॉमन बात है कि एक किरण हर हमेशा कहाँ जाएगा? मुख्य अक्ष के समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर वो ध्रुव दर्पण पर चल गया, अवतल दर्पण पर चल गया, वो परावर्तक सतह से, परावर्तक सतह से टकरा कर फिर वापस फोकस से रिटर्न हो जाता है। किससे होकर रिटर्न हो गया? फोकस से होकर रिटर्न हो गया। तो अब तो एक किरण कहाँ से रिटर्न होगा? देखते हैं कि एक किरण इससे यहाँ से अगर रिटर्न होगा तो कहीं दर्पण पर टकरा नहीं रहा, नहीं टकरा रहा। देखते हैं तो इस स्थिति में कहीं तो प्रतिबिंब नहीं बनेगा, पर लेकिन हाँ प्रतिबिंब बनेगा यदि वह वक्रता केंद्र से नहीं गुजरता। तो एक और रूल बताए थे हमने परावर्तन के नियम से कि जब एक किरण कहाँ पर जाएगा? सीधा ध्रुव पर जाएगा। गया ध्रुव पर, कहाँ गया? एक किरण ध्रुव पर गया। फिर वो परावर्तन के नियम से कोण आई बराबर कोण आर, समान कोण बनाते हुए विपरीत दिशा में या समान कोण बनाते हुए क्या होता है? फिर रिटर्न हो जाता है, फिर रिटर्न हो गया।
ये कोण और ये कोण बराबर होते हैं तो ये इसके यानी कि मुख्य अक्ष के विपरीत और बराबर कोण बनाते हुए रिटर्न हो गया, ठीक। तो यानी कि कहने को मिला यहाँ पर, यानी कि वक्रता केंद्र के बाद जो है अनंत बिंदु होता है, यानी कि ये अनंत पर आके मिला। देखो कहाँ पर मिला, ये अनंत पर मिला, ठीक, ए डैश बी डैश कहाँ मिला, अनंत पर मिला। तो इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब कैसा है, वस्तु का प्रतिबिंब देखो, वस्तु का प्रतिबिंब, वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बना, वस्तु का प्रतिबिंब, वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बना, बड़ा बना, उल्टा बना, बड़ा उल्टा, और दर्पण से आगे, दर्पण से इधर आगे हुआ, इधर पीछे हुआ, तो दर्पण से आगे बना, दर्पण से आगे। जब ये रियल किरण मिलकर बना है, कौन किरण, रियल किरण, रियल किरण दोनों मिलकर बनाते, ये वास्तविक हुआ। ये क्या हुआ, वास्तविक, अर्थात ये वास्तविक प्रतिबिंब बना, ठीक। जब वस्तु वक्रता केंद्र और फोकस के बीच स्थित हो तो किरण एक दर्पण के परावर्तक सतह पर गया, एक किरण दर्पण के परावर्तक सतह पर गया और वहां से टकराकर फिर फोकस होकर जुड़ा, एक दर्पण सीधा ध्रुव पर गया, वो समान कोण बनाते हुए परावर्तन के नियम से टकरा कर फिर वापस एक बिंदु पर मिल गया। जहां पर वह वास्तविक रियल किरण, ये दोनों रियल किरण है, जहां पे मिल गया वहां प्रतिबिंब बनाते, ए डैश और बी डैश प्रतिबिंब, यानी कि वस्तु ए बी का प्रतिबिंब ए डैश बी डैश, यानी कि उल्टा है, वस्तु से बड़ा है और आगे बना। इस तरह से हम याद कर सकते हैं। इसलिए हम ये बता रहे हैं कि इस ये जो है इसका रिलेशन या तो फोकस और वक्रता केंद्र के मध्य जब वस्तु होता है तो इसका आवर्धन में जरूरी होता है। क्या चीज़ में, आवर्धन में, यानी कि मैग्नीफिकेशन निकालने वक्त, मैग्नीफिकेशन, ठीक, मैग्नीफिकेशन में जरूरी होता है। इसलिए इस, इस ट्रिक को अच्छी तरह से याद कर लें ताकि वह मैग्नीफिकेशन या आवर्धन, आवर्धन को समझने में दिक्कत नहीं होगा, ठीक। धन्यवाद। अगर इस चैनल को पढ़ने से पहले या समझने से पहले लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं SATISH SIR, ITI CLASS, यह प्रतिदिन में हम क्लास लेकर आते हैं, ठीक। चैनल को सब्सक्राइब करें और चैप्टर को लाइक करें। ये है अवतल दर्पण, ठीक। धन्यवाद।